10 अप्रैल को कश्मीर के अनंतनाग आतंकवादियों से लोहा लेते हुए शहीद दीपक नैनवाल का शव मंगलवार की सुबह उनके आवास पर लाया गया। आज हरिद्वार में शहीद का अंतिम संस्कार किया जाएगा। नाइन महार रेजिमेंट के कमांडिंग ऑफिसर अजय सिंह शेखावत की अगुवाई में सैनिक टुकड़ी अमर शहीद के शव को लेकर को लेकर पहुंची। ताबूत में रखे शव को देखकर घर में कोहराम मच गया। वहीं पूरा इलाका अमर शहीद दीपक नैनवाल अमर रहे के नारों से गूंज उठा। इस दौरान मासूम बेटी कुछ ऐसा बोल पड़ी कि सबका दिल भर आया। पूर्व सेना अधिकारी पिता चक्रधर नैनवाल ने कहा, बेटे की शहादत पर गर्व है, लेकिन इस उम्र में बेटे के शव को कंधा देना जिंदगी का सबसे बड़ा दुख है। शहीद दीपक की मासूम बेटी समृद्धि ने कहा, पापा आसमान में स्टार बन गए हैं। यह बात जिसने भी सुनी उसकी आंखें भर आई। सेना के नाइन महार रेजिमेंट के कमांडिंग ऑफिसर अजय सिंह शेखावत समेत सेना की तमाम अफसरों ने अमर शहीद को श्रद्धांजलि दी। कमांडिंग ऑफिसर विजय सिंह शेखावत ने कहा, सेना ने बेहद अनुशासित कमांडो को खो दिया है। बता दें कि नैनवाल परिवार की तीन पीढ़ी नई देश की रक्षा में अपना अहम योगदान दिया है। पिता चक्रधर नैनवाल सेना ने दस गढ़वाल राइफल में नौकरी करते हुए उन्नीस सौ इकहत्तर के भारत पाक युद्ध, कारगिल युद्ध और बेलीपार ऑपरेशन में हिस्सा लिया। वहीं दादा सुरेशानंद नैनवाल भी स्वतंत्रता संग्राम सेनानी रहे और देश की आज़ादी में अहम योगदान दिया। अमर शहीदों के परिवार के प्रति सरकार बेहद संवेदनशील। मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत, जिलाधिकारी S A Murugesan, SSP Nivedita Kukreti ने अमर शहीद दीपक नैनवाल को श्रद्धांजलि दी। इस मौके पर सीएम त्रिवेंद्र सिंह रावत ने कहा कि अमर शहीदों के परिवार के प्रति सरकार बेहद संवेदनशील है। सरकार ने पहले ही फैसला किया है कि अमर शहीदों के परिजनों को हर संभव मदद करेगी। राज्य सरकार अमर शहीदों के आश्रितों को नौकरी देने के साथ ही हर संभव मदद मुहैया कराएगी। अपने संबोधन में उन्होंने कहा कि यह गर्व की बात है कि देवभूमि के जांबाज जवान अपनी शहादत देकर देश की सीमाओं की रक्षा कर रहे हैं। हमें ऐसे जवानों पर गर्व है।